Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा चटपटा नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने में आपको बहुत ही कम समय लगेगा और साथ ही ये नाश्ता इतना ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होगा कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। तो फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के आप फटाफट से इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल में ले लेंगे गेहूं का आटा। तो गेहूं के आटे को आपको अच्छे से छान कर लेना है। तो यहाँ पर हमने अपने गेहूं के आटे को अच्छे से छान लिया है। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। गेहूँ के आटे को डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैंने दो चुटकी जितना नमक इसमें डाल दिया है। बहुत ज़्यादा नमक आप इसमें ऐड मत कीजिएगा। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जितना अजवाइन। अजवाइन को हाथों में इस तरह से क्रश करके डालेंगे। अजवाइन डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब सूजी। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी ले सकते हैं। सूजी डालने से हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। इसके साथ अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और पानी हम धीरे धीरे डालेंगे क्योंकि हमें इसका एक बैटर तैयार करना है। तो इसमें हम धीरे धीरे पानी ऐड करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि हमें अपने बैटर को बनाने में कितनी ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैटर है वो काफ़ी अच्छे से फिट रहा है। तो इसे हम धीरे धीरे पानी डालकर अच्छे से फेंटेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना बने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें हमने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर नहीं चाहिए इसका। तो धीरे धीरे पानी ऐड करेंगे और अपने बैटर को अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने एक ग्लास जितना पानी लिया था और हमारा एक चौथाई ग्लास जितना पानी इसमें बच गया है। तो इतनी ही पानी की रिक्वायरमेंट है और हमारा जो बैटर है वो काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो गया है। तो इसे अब हम रेस्ट पर छोड़ देंगे और अब अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब अपने नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन पाँच से छः आलू लिए हैं। तो सबसे पहले हम अपने आलूओं को अच्छे से कद्दूकस करेंगे क्योंकि हमें आलूओं में बिल्कुल भी लम्स वगैरह यानी गुठलियाँ वगैरह नहीं चाहिए। तो सबसे पहले हम अपने आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने अपने आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह नहीं है। अगर आप इसे कद्दूकस नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे एक फोक से मैश भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्च का इस्तेमाल किया। इसके बाद हम यहाँ पर ले रहे हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे मैंने थोड़ा सा दरदरा कूट लिया था, तो इसे भी हम इसमें डाल देंगे। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। इसके बाद अब अपने नाश्ते में हम डालेंगे थोड़ी सी ही बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन प्याज के साथ हमारा नाश्ता जो है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप एक बार इस तरह से भी बनाकर देखिएगा। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से स्पाइस। इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे एक चौथाई चम्मच जितना चाट मसाला पाउडर। अगर आप चाट मसाला नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर नींबू का रस या फिर एक चम्मच के करीब दही भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच के करीब लाल मिर्च। तो ये तीखी वाली मिर्च नहीं है, अगर आपकी हरी मिर्च ज़्यादा तीखी है तो आप लाल मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ही नमक। तो नमक आपको ध्यान से डालना है।
तो यहाँ पर मैं एक चौथाई चम्मच जितना नमक इसमें डाल रही हूँ। तो यहाँ पर आप टेस्ट करके ही इसमें नमक डालिएगा। तो अब इन सभी चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड, हमने इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि हमारी जो स्टफिंग है वो रेडी हो चुकी है। तो अब हम फटाफट से इसे नाश्ता बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब फटाफट से अपना नाश्ता बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमने जो अपना बैटर तैयार किया था वो भी काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो इसे अब हम साइड कर लेंगे और इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर नॉन स्टिक तवे का इस्तेमाल किया। आप चाहें तो नॉर्मल तवे पर भी इसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमने जो अपना बैटर तैयार किया है उसे हम एक चम्मच ले लेंगे और इस तरह से तवे पर अच्छे से फैला देंगे। तो जिस तरह से हम डोसा या चिल्ला वगैरह फैलाते हैं सेम उसी तरह से आपको इसे फैला लेना है। बस आपको ध्यान रखना है इसे आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं फैलाना है। तो मीडियम साइज़ के हम इस तरह से चिल्ले को फैला देंगे और इसे हम अच्छे से पकने देंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम अच्छे से पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमने जो अपने बैटर को फुलाया है वो थोड़ा सा ड्राई होने लगा है। तो अब इस टाइम पर हमने जो स्टफिंग तैयार की थी उसे हम इस तरह से बीचों बीच में इसके रख देंगे और इसे हम अच्छे से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे बहुत ही अच्छे से सेट कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से कुक हो रहा है। तो अब इसे हम फटाफट से फोल्ड कर देंगे। तो इसे हम एक रोल की तरह फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो इसे एक रैप की तरह भी फोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा कुक होने के बाद ही इसे अच्छे से फोल्ड करना है, वरना ये चिपकेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी ईजिली ये अच्छे से फोल्ड हो गया है। तो इसे हम एक साइड से अच्छे से कुक होने के बाद ही इसे टर्न करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक साइड ही अच्छे से कुक हो चुका है और अब इसे हम टर्न करके इस तरह से चम्मच से दबा दबा कर अच्छे से सेकेंगे। तो फ्रेंड, ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और खाने में ये बहुत ज़्यादा चटपटा होने के साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा रहे हैं ताकि हमारा नाश्ता अच्छे से क्रिस्पी हो। अगर आप नहीं चाहते हैं कि तेल इसमें लगाएँ तो आप इसे ऐसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसे बहुत ही अच्छे से कुक कर लिया है। तो इस तरह से आपको हल्का सा प्रेस करते हुए इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक पका लेना है। तो यहाँ पर हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड, इसी तरह से हम अपने दूसरे नाश्ते को भी बना लेते हैं। तो फ्रेंड, चलिए मैं आपको इसे फटाफट बनाकर दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर आपको सेम एक चम्मच बैटर तवे पर डालना है और इसे अच्छे से फैलाना है और इसे एक बार अच्छे से ड्राई होने के बाद आपको इसमें स्टफिंग रख देनी है। तो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे से ड्राई हो गया है। इसे हम इस तरह से नाइफ़ की हेल्प से अच्छे से फोल्ड कर देंगे और इसे अब हम साइड कर देंगे और इसी तरह से हम दूसरा नाश्ता भी बना लेंगे। अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो भी मैं आपको बता देती हूँ कि आपको इसे किस तरह से बनाना है। तो सेम आपको बैटर को अच्छे से फैलाना है और बैटर को ड्राई होने के बाद आपको इसमें थोड़ा सा केचप डालना है, क्योंकि केचप बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, वो बहुत ही ज़्यादा शौक से खाते हैं इसे। तो इस तरह से आपको इस पर थोड़ा सा केचप डालने के बाद थोड़ी सी स्टफिंग इसमें डाल देनी है और आपको इसे फिर से अच्छे से फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो नाश्ता है वो कितनी ईजिली बनकर तैयार हो जाता है। एक ही तवे पर हम एक साथ तीन से चार नाश्ता बना सकते हैं, तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो चलिए फ्रेंड, इन्हें हम फटाफट से सेक लेते हैं।
तो यहाँ पर अपने नाश्ते में हम थोड़ा सा तेल या घी अप्लाई कर देंगे ताकि हमारा नाश्ता दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पर आपको इसे बराबर दबा दबा कर सेकना है ताकि ये किसी भी साइड भी कच्चा ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे हमने बहुत ही अच्छे से सेक लिया है और बहुत ही ज़्यादा प्यारा कलर आ चुका है। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार है हमारा ये गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा चटपटा और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता। आई होप आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मैं आपको इसे तोड़ कर भी दिखा देती हूँ कि इतना ज़्यादा क्रिस्पी है और कितने अच्छे से ये कुक हुआ है। तो यहाँ पर आप साउंड सुन सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाता है। तो एक बार जब आप ये नाश्ता खाएंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि इसे हमने गेहूं के आटे से बनाया है। काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा आपके बच्चों को भी और आपको भी। तो यहाँ पर मैं इसे दिखा देती हूँ, ये थोड़ा सा गर्म है तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारा नाश्ता कैसा लगा। अगर आपको हमारी आज की recipe पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thank you for watching.